स्वागत है आप सभी का दोस्तों मेरे चैनल प्रोग्रामिंग विट नेतिन में गूगल मीट में हम पार्टिसिपेंट्स की अटेंडन्स कैसे ले सकते हैं उसे रिलेटेड एक नए प्लगीन के बारे में आपको बताने वाला हूँ इस प्लगीन के यूज़ करके आप अपने पार्टिसिपेंट्स की जो अटेंडन्स हैं वो विदिन ए सेकंड रिकॉर्ड कर सकते हैं और इसी प्रॉब्लम से रिलेटेड मैंने एक वीडियो पहले भी बनाया हूँ है जिसमें मैंने एक दूसर प्लगीन के बारे में बताया हूँ है अटेंडन्स लेने के लिए बट उस प्लगीन के यूज़ करने में काफी लोगों को प्रॉब्लम आ रही थी तो मैंने एक नए प्लगीन के बारे में सर्च करा है और ये plugin उस plugin से ज्यादा अच्छा है अब ये आप लोग जब यूज करेंगे तब आप लोग वो समझ जाले कि आपके according जो आपको चीजे चाहिए थी वो इस plugin के तुर आपको मिल रही है कि ने मिल रही है बट जितना मैंने इस plugin को यूज करा है ये जो plugin है ये उस plugin से काफी अ आपको आपको हुआन होने का टाइम और लीव होने का टाइम डोनों टाइम जो है वो मिल जाएंगे और पूरी प्रॉपर जो है आपको आपको अच्छारी जोनी बारचाहिए आप डाउलोड कर पाएंगे तो ये जो लगए ये पुराने वाले plugin से काफी बहतर है और जिन लिए वीडियो में वापस से बना रहा हूँ एक नए प्लग इन के साथ में ताकि अन लोगों की जो प्रॉब्लम से वो रिजॉल हो सकें तो दोस्तों बिना देर किये शुरू करते हैं टुटिरल ठीके चोटा सा टुटिरल है आप ध्यान से दिखेगा आपको कंप्यूटर प इसके अंदर जादा टाइम बेस नहीं कर रहा हूँ तो इस तरह किया जो पेज यह उपन हो जाएगा यहां पर आप देख सकते हैं कि यह गूगल मीट अटेंडन का एक नया प्लगिन यहां पर दिया हुआ है इसको जब आप इंस्टॉल कर लेंगे वैसे यहां पर आपको इस तरह का बटन जो है यहां पर दिखना लग जागा प्यूकि मैंने इसको यहां पर इस तरह का बटन शो कर रहा है तो इसलिए यहां पर इस तरह का बटन शो कर रहा है अब आपको क्या करना है आप लिखिए गूगल मीट ठीक है इतना लिखके आप एंटर प्रस करिए औ यहां पर आपको गूगल मीट की वेबसाइट आजाएगी, इसको आप सार्ट करिये, यहां से आप स्टार्ट मीटिंग कर दीजिए, यहां से जॉइन हो जाता हूँ, अब जो होस्ट है, उसकी इंफॉर्मिशन आपको अटेंडनेंस में नहीं मिलेगी, जितने भी पार्टिस स्क्री नहीं दिखाँगा क्योंकि इस वीडियो में मुबाइल की स्क्रीन को दिखाने की कोई जरूवत नहीं है, ठीकर, को मार में इस मीटिंग में होने वाला हूं, अपने मुबाइल से, और मैं दो से जाएगे मीटिंग के अंदर तिके यह मैंसे जाया है और मीटिंग कर लेज भो हो गये और दो participants अब इस participant ंते Спort時 को मैं यहाँ से हटा अग और यह पार्टिस्पerte को मैं यहां से हटा दूगा या वे participant ंते हिं या इस meeting से चलार जाएगा अभी यह participant भो कुछ The से लीव कर रहा है तो इस participant ने देखिए यहां से मीटिंग से लीव कर दिया आपको दिख गया है अपर ठीक है अब मैं क्या कर रहा हूँ अब मैं दूसरे account से यहां पर join होता हूँ ठीक है वापस से इस meeting में मैं join होता हूँ एक दूसरे participant के थूँ तो हम देखते हैं कि यह जो attendance आती है वो दो participants के आती है कि नहीं आती है क्योंकि जो मेरा account है वो अलग-अलग है ठीक है दोस्तों तो मैं यहां से दूसरे account से जोइन होने वाला हूँ मेरे mobile device के थूँ देखते हैं देखिए यहां पर message आया someone is trying to join यह एडमेट हो गया है ठीक है तो जो नए participant है वो एडमेट हो गया है मीटिंग के अंदर ठीक है दोस्तों तो अब हम वापस देखते हैं यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर दो participants वापस हो गए एक host है और एक नया participant है ठीक है अब यह participant भी इस meeting से leave कर देता है ठीक है तो दो participants वो अलग-अलग time पे join हुए थे और अलग time पे उन्होंने अब मैं क्या कर ला हूँ अब मुझा attendance कैसे लेनी है अगर यह plugin इंस्टॉल करके रखा होगा तो आपको कुछ भी नहीं करना है आपको से participants के उपर click करना है इस तरह से यहां पर आपको participants की window पर right click करना है ठीक है mouse से right click करना है right click आप जैसे भी करेंगे यहां पर कर सकते हैं आप chat window में right click कर सकते हैं आप कहीं पर right click करेंगे आपको save attendance यहां पर दिख जागा ठीक है अब आपको पास इसके उपर click करना है आप जैसे इसके उपर click करेंगे यहां पर देखिए जुआ है डाउमलोड हुए है अपको सिट को अफन कर रहा हूंशे के अब यह जैसे यह सेएंध करी आप देखिए यहां पर पर ऑर पर하겠습니다 का ड tack करा डेट आइंड कर लेंडे का मतलब अगर आपकी मीटिंग के लिया है कितने इस के अधिसके में की वहाँ आंदर साथ ओन अब ही आप लोगों के सामने में वापस से मीटिंग के अंतर जोईन हो गया हूँ तो आपको तीन एंट्री दिखाई दे जाएंगी, जो नितिन वर्मा है, वो दो बार मेटिंग में जॉइन हुआ और दो बार लेफ्ट हो गया, अलग-अलग टाइम पे, ठीकिन, तो दोस्तों कितना आसान हो गया आपके लिए अटेंडेंस देना, इससे आसान तरीका कोई आ मितलएंस का को अपनक अबते हैं तो या उतने बार डाउलोड कर सकते हूं, एक बार नहीं आप सोबार डाउलोड कर सकते हैं, और हर बार वो आपको नई शीट देतेगा, जिसमें आपके सारे पार्टी इससे आपको डेटील मिल जाएगी, तो आप चाहें, तो मीटिंग ज क्योंकि आप देख सकते हैं जो बंदा सबसे पहले जो एनो के गया था उसकी भी entry जो है वो यहाँ पर मिल रही है तो इससे कोई प्रावलम नहीं है कि आप इसको बाद में यूज करें पहले अगर आप इसको सबसे आखरी में यूज करते हैं अगर आप मीटिंग को एंड करन हैं एक बार में अगर आपके पार्टिक्स में ज़ाइन होके दस बार लेफ हुआ तो भी आपको end of the meeting सारी details जसता one click में मिल जाएगी ठेके दोस्तों इससे आसान तरीका कोई नहीं हो सकता attendance का इस tutorial को मैं यहीं पर end करता हूँ और ज्यादा कुछ बताने को है ने इस tutorial में औ और उमीद करता हूँ कि यह जो वीडियो है यह लोगो को अपसंद आए और उनकी जो problem से वह solve हो जाए जिनको भी attendance प्रबलम हो रही थी उनकी जो problem से वह solve हो जाए और अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज यह से like करिए share करिए subscribe करिए जितने ज्यादा लोगो बडल्लम के साथ आप शेयर कर सकते हैं उतना उन लोगों के लिए अच्छा होगा मेरे लिए अच्छा होगा क्योंकि उन लोगों को ये नए plugin करिए और सब्सक्राइब करिए आप लोगों से फिर एक बार मुलाकात होगी एक नए वीडियो एक नए टूटूल के साथ में तब तक के लिए धन्यवाद इस्ते सेव इस्ते एट हो